Hello एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Online Study Zone में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा के मॉक टेस्ट का डे 76। I hope कि फ्रेंड्स इससे पहले कि आपने सारे पार्ट्स को जरूर देखा होगा, नहीं भी देखा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हैं। इस वीडियो में टोटल 50 क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करते हैं जो कि पूर्णतः बीपीएसएससी के पैटर्न पे बनाया गया था। आप इस वीडियो को कंप्लीटली एंड तक देखिए और लास्ट में अपने स्कोर को नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आपने कितना स्कोर किया। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा कि निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में जल प्लावन की कथा का वर्णन मिलता है। हमेशा की तरह प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आपको पाँच सेकंड टाइम मिलेगा, तो आपका समय शुरू होता है अब। तो बात करते हैं सही उत्तर का। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि शतपथ ब्राह्मण। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि शतपथ ब्राह्मण में पुनर्जन्म का सिद्धांत, पुरुरवा उर्वशी जो संवाद है वो, जल प्लावन की कथा, राम कथा आदि इस तरह की जो भी कथाएं हैं वो इसमें इंक्लूड किए गए। ठीक है फ्रेंड्स, और साथ साथ अगर हम बात करें कि शतपथ ब्राह्मण से कुछ और क्वेश्चंस क्या-क्या बन सकते हैं, तो ये आपको पता होगा फ्रेंड्स कि पत्नी को अर्धांगिनी जो कहा गया वो इसी शतपथ ब्राह्मण में कहा गया। क्लियर। और एक क्वेश्चन और होता है जिसमें फ्रेंड्स क्षत्रियों को ब्राह्मण से श्रेष्ठ बताया गया, वो इसी में बताया गया। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। क्लियर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है। लॉर्ड इरविन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कर सही विकल्प का चुनाव करें। यानी friend first second third points को पढ़िए और उसके बाद बताइए कि लॉर्ड इरविन के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही है। तो चलिए फ्रेंड्स एक एक करके सारे पॉइंट्स को क्लियर करते हैं। सबसे पहला पॉइंट्स क्या कह रहा है कि बटलर कमीशन की नियुक्ति के समय भारत का वायसराय था। पॉइंट्स ये क्या करेक्ट है या गलत? बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपको पता है फ्रेंड्स कि बटलर कमीशन की जो नियुक्ति हुई थी वो 1927 ईस्वी में हुई थी और इसी के समय यानी कि लॉर्ड इरविन के शासनकाल में ये हुआ था। ये क्यों था, यानी कि बटलर समिति का जो गठन हुआ था ये किस लिए हुआ था, तो देसी राज्यों और अंग्रेजी सरकार के संबंधों पर विचार करने हेतु। ठीक है, सेकेंड पॉइंट देखिए क्या कह रहा है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान गिरफ्तार महात्मा गांधी को 5 मई उन्नीस सौ उनतीस को बिना कोई शर्त उन्हें रिहा कर दिया गया। देखिए फ्रेंड्स ये पॉइंट्स गलत हो जाता है क्योंकि यहाँ पे जो आप डेट देख रहे हैं 5 मई उन्नीस सौ उनतीस को, ये पॉइंट गलत होता है क्योंकि फ्रेंड्स इनको गिरफ्तार किया गया था इस डेट को, 5 मई उन्नीस सौ उनतीस को इनको गिरफ्तार किया गया था। जब इनको रिहा किया गया था वो डेट था 25 जनवरी 1931 को। ये पॉइंट आप याद रखेंगे। ठीक है, तो ये सेकेंड पॉइंट्स आपका गलत हो जाता है। थर्ड पॉइंट में देखिए क्या रहा, कह रहा है कि जतीन दास की मृत्यु इसी के समय पुणे जेल में हुई थी। देखिए ये पॉइंट भी गलत हो जाता है क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे पुणे जेल में नहीं हुई थी, भूख हड़ताल के कारण जतीन दास की जो मृत्यु हुई थी वो लाहौर जेल में हुई थी। तो ये सारे पॉइंट्स आपको याद रखने और हमें यहाँ पे बताना था कौन सा कथन सही है, इसलिए कह सकते हैं फ्रेंड्स फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट था, ऑप्शन डी को हम टिक करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। यानी फ्रेंड्स चारों ऑप्शंस को पढ़िए और उसके बाद बताइए कि कौन सा कथन असत्य है।
तो चलिए फ्रेंड्स एक एक करके देखते हैं। पहला पॉइंट्स में क्या कह रहा है कि कांग्रेस समाजवादी राजनीतिक दल की जो स्थापना हुई थी वो 1934 में ही थी। ये पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। सेकंड पॉइंट में क्या कह रहा है फ्रेंड्स कि जयप्रकाश नारायण ने समाजवाद ही क्यों, यानी फ्रेंड्स आपको पता होगा समाजवाद ही क्यों, इनकी जो पुस्तक थी वाई सोशलिज्म, जो कि हमेशा पेपर में आपको देखने को मिलता है, ये पॉइंट भी बिल्कुल करेक्ट है। जयप्रकाश नारायण ने इस पुस्तक को लिखा था, ठीक है, ये सेकंड पॉइंट भी करेक्ट होता है। थर्ड पॉइंट में क्या कह रहा है कि 1933 ईस्वी में बिहार में समाजवादी पार्टी की स्थापना या फिर गठन किया गया था। अब मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि 1933 में बिहार में नहीं हुआ था, 1933 में पंजाब में गठन किया गया था समाजवादी पार्टी का। लेकिन अगर बिहार में अगर बात करें तो बिहार में जुलाई 1931 ईस्वी में बिहार में गठन किया गया था। तो ये पॉइंट्स भी आप याद रखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, जुलाई 1931 ईस्वी में हुआ था बिहार में गठन। क्लियर। तो यहाँ पे हम देखें फ्रेंड्स कौन सा ऑप्शन हमारा गलत था, तो हमारा ऑप्शन सी यहाँ पे गलत हो जाता है, इसलिए ऑप्शन सी को हम टिक करेंगे। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, समाजवादी एवं राष्ट्रीय आंदोलन नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? काफी अच्छा प्रश्न है, बताइए। समाजवादी एवं राष्ट्रीय आंदोलन नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आचार्य नरेंद्र देव। ठीक है friends, option D correct answer हो जाता है, याद रखेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़रूर लाइक करें और साथ साथ अपने दोस्तों को भी शेयर करें फ्रेंड्स, क्योंकि आपको पता है कि आपके साथ साथ सबका भला हो, ये भी हम चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि यार कंपटीशन होगा तो किसी और को शेयर नहीं करोगे, प्लीज़ आप हमें सपोर्ट करें, दोस्तों को शेयर करें। पढ़ने के लिए सब पढ़ते हैं, लेकिन वो गेन कितना करते हैं ये इंपॉर्टेंट होता है। तो आप लोग ऐसा ना सोचे कि सामने वाला भी पढ़ लेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया? क्या होगा इसका राइट आंसर? किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना लिया? देखिए फ्रेंड्स, अवंती जो जिसका पुराना नाम क्या था, उज्जैन का ये पुराना नाम था अवंती। क्लियर। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी यानी कि शिशुनाग। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। शिशुनाग किसका उत्तराधिकारी था? तो कालाशोक का ये उत्तराधिकारी था, ये ध्यान रखेंगे। और शिशुनाग वंश का अंतिम अगर बात करें कि अंतिम शासक कौन था शिशुनाग वंश का, तो नंदीवर्धन। ये सारे पॉइंट्स आप याद रखते चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, प्रसिद्ध आर्य समाजी राष्ट्रवादी नेता स्वामी श्रद्धानंद की हत्या किस लॉर्ड के शासनकाल में की गई थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर है option number C, Lord Reading. ठीक है फ्रेंड्स, अब इनकी हत्या कब की गई थी मैं आपको ये बताता हूँ। इनकी हत्या करीब 1925 ईस्वी में की गई थी। ठीक है फ्रेंड्स, ये चीज़ आप याद रखेंगे। अब लॉर्ड रीडिंग से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखने। इनके काल में काफ़ी अच्छे अच्छे जो कि घटनाएं घटी थी जो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे सबसे पहले बात करते, सबसे इनका पहले आप ये देख लो कि लॉर्ड रीडिंग का शासनकाल कब से कब तक था। तो ये मैं आपको बताता हूँ, 1921 से लेकर के 1926 ईस्वी तक इनका कार्यकाल था। ठीक है फ्रेंड्स, अब बात करते हैं एक एक पॉइंट्स के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला इनसे रिलेटेड जो पॉइंट्स बनता है कि 1922 में चौरी चौरा कांड हुई थी, आपको पता होगा। 1923 में स्वराज पार्टी की जो स्थापना हुई थी इन्हीं के शासनकाल में हुई थी, और स्वराज पार्टी का जो गठन हुआ था वो आप सभी को पता है कि किनके किन्होंने किया था।
और 1921 में प्रिंस ऑफ वेल्स की जो भारत यात्रा थी वो इन्हीं के शासनकाल में थी। मोपला विद्रोह 1921 इसी के शासनकाल में हुआ था। और साथ ही साथ एक और चीज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, 1921 में कम्युनिस्ट पार्टी का जो गठन हुआ था एम एन राय के द्वारा इन्हीं के शासनकाल में हुआ था। तो बताइए ये सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है कि नहीं? तो ये सारी चीज़ आप याद रखेंगे। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा बनता है कि निम्नलिखित में से किसे तीसरा व्यक्तिगत सत्याग्रही माना जाता है? मोस्टली आप लोगों को पता है कि जो पहले सत्याग्रही कौन थे, दूसरे सत्याग्रही कौन थे, लेकिन शायद ही किसी लोगों को पता होता है, मोस्टली लोगों को नहीं पता होता है कि ती, तीसरे सत्याग्रही कौन थे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ब्रह्मदत्त। ठीक है फ्रेंड्स, ब्रह्मदत्त जो कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। पहले जो सत्याग्रही थे वो विनोबा भावे थे, दूसरे को माना जाता है जवाहरलाल नेहरू को और तीसरे को माना जाता है ब्रह्मदत्त को। क्लियर, इन सारे पॉइंट्स को आप याद रखेंगे। अच्छा, कुछ पॉइंट्स मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। तो यहाँ से कुछ क्वेश्चंस ये पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि जो व्यक्तिगत व्यक्तिगत सत्याग्रह था वो किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में स्टार्ट हुआ था। तो आप इस चीज़ को याद रखेंगे, लॉर्ड लिनलिथगो के शासनकाल में स्टार्ट हुआ था। ठीक है फ्रेंड्स, लॉर्ड लिनलिथगो ने ये घोषणा किया था और कहा कि भारत भी द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल है, लेकिन ये बात महात्मा गांधी जी को नहीं अच्छी लगी और महात्मा गांधी ने ब्रिटिश सरकार की युद्ध नीति का विरोध करते हुए सन 1940 ईस्वी में अहिंसात्मक व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ किया और उसी में विनोबा भावे को प्रथम सत्याग्रही और जवाहरलाल नेहरू को दूसरे सत्याग्रही और तीसरे सत्याग्रही के रूप में जो कि ब्रह्मदत्त को चुना गया था। ठीक है, इन सारे पॉइंट्स को आप याद रखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि निम्नलिखित मठों में से कौन सा सही मिलान नहीं है। तो बताइए फ्रेंड्स, यहाँ से एक गलत किया गया और वो मठ कौन सा है। मठ से रिलेटेड हमेशा क्वेश्चन आपको देखने को मिलता रहता है। देखिए फ्रेंड्स, बात करते हैं इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्या बनता है। वैसे तो यहाँ पे जो भी मैंने इंक्लूड कर रखा है वो सभी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे। देखिए रूमटेक जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, सिक्किम में पड़ता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। सिक्किम की जो रा-, राजधानी है गंगटोक में ये पड़ता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। हेमिस मठ के बारे में बात करें तो ये भी लद्दाख में, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं। टाबो मठ, देखिए फ्रेंड्स यहीं पे ये गलत किया गया। जो टाबो मठ है ये ताबो गांव हिमाचल प्रदेश में स्थित होता है, तो यहाँ पे ये गलत किया गया। ठीक है, हम, जो कि हिमाचल प्रदेश में स्थित होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ये गलत किया गया था। अगर बात करें फ्रेंड्स बो-, बोधिमंडा मठ जो है ये बिहार के बोधगया में पड़ता है, ये पॉइंट्स भी आप याद रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे जो भी मैंने इंक्लूड किया वो बहुत ही अच्छा है, आप सबको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बारडोली सत्याग्रह के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बताइए फ्रेंड्स, बारडोली सत्याग्रह के संबंध में आपको विचार करना। अच्छा, हम लोगों ने ऊपर में एक देखा था अरुणाचल प्रदेश में, तो तवांग मठ आता है वहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में, ध्यान नहीं आ रहा था, मैं आपको बता दूँ तवांग मठ। ठीक है, तवांग मठ। देखिए फिलहाल बात करते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, तो एक एक करके सारे पॉइंट्स को क्लियर करना पड़ेगा। तो पहला देखिए क्या कह रहा है कि यह गुजरात के बारडोली जिले में लगान वृद्धि के खिलाफ आंदोलन था। ये पॉइंट्स गलत हो जाता है क्योंकि आपको पता है कि बारडोली सत्याग्रह हुआ था जो गुजरात में हुआ था, लेकिन फ्रेंड्स वो बारडोली सत्याग्रह जो बारडोली जिला नहीं था, सूरत का एक जो कि बारडोली कह सकते हैं, सूरत का एक बारडोली तालुका था। ठीक है, वहाँ पे ये हुआ था, ना कि ये बारडोली जिला था, तो ये पॉइंट्स गलत हो जाता है।
सेकंड पॉइंट में क्या कह रहा है कि उस समय प्रांतीय सरकार ने किसानों के लगान में 22% तक की वृद्धि कर दी थी, ये बिल्कुल करेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। थर्ड पॉइंट में क्या कह रहा है कि इस सत्याग्रह का नेतृत्व सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है और इसी सत्याग्रह में फ्रेंड्स, इसी आंदोलन में इनके नाम के पहले सरदार लगा था, ये चीज़ आप याद रखेंगे। महिलाओं की ओर से महात्मा गांधी ने इनको सरदार भी कहा था। तो फिलहाल देखते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे कौन सा कथन सही था, तो हमारा राइट आंसर देखिए सेकंड और थर्ड करेक्ट था, इसलिए कह सकते हैं ऑप्शन बी को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं और अगला प्रश्न क्या बनता है देखिए, अकबर द्वारा बनाए गए उपासना भवन या फिर पूजा गृह का क्या नाम था, बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इबादत खाना, ठीक है friends, option C correct answer हो जाता है। अब इसकी स्थापना कब की थी ये भी पूछा जा सकता है कि इबादत खाना की स्थापना जो की गई थी वो कब की गई थी, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। 1575 ईस्वी में इसकी स्थापना की थी अकबर ने, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन उस समय जब इसने स्थापना की थी तो उसमें सभी सभी धर्म के लोगों को प्रवेश करने की अनुमति नहीं थी, लेकिन बाद में आगे चल करके तीन वर्ष को बाद सभी धर्मों को प्रवेश करने की अनुमति मिल गई थी इस इबादत खाना में, वो था 1578 ईस्वी में। तो ये पॉइंट्स भी आप याद रखेंगे, क्लियर फ्रेंड्स। अब बात कर लेते हैं बाकी ऑप्शंस के बारे में, जैसे कि दीवाने खास की जो स्थापना की थी किसने की थी, तो दीवाने खास की स्थापना सोलह सौ सैंतीस ईस्वी में आगरा के किले में शाहजहां ने कराया था। और दीवाने आम के बारे में बात करें तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है कि शाहजहां के शासनकाल में ही आगरा में इसकी स्थापना की गई थी। और ये इंपॉर्टेंट क्यों है, दीवाने आम इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यह पहली ऐसी इमारत थी जिसमें संगमरमर का कार्य किया गया था, ठीक है फ्रेंड्स, संगमरमर से निर्माण किया गया था, ये पहला था, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। बुलंद दरवाजा के बारे में आपको पता है फ्रेंड्स कि अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में इसका जो कि निर्माण कराया हुआ था। देखिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अकबर के दरबार के सुलेखाकार का क्या नाम था जिसे जरी कलम, जरीन कलम या फिर स्वर्ण कलम के नाम से सम्मानित किया गया था? अकबर ने इनको उपाधि दी थी, तो उनका नाम क्या था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ये है कि फ्रेंड्स मोहम्मद हुसैन कश्मीरी, ठीक है, मोहम्मद हुसैन हुसैन कश्मीरी को जरी कलम या फिर स्वर्ण कलम की उपाधि दी गई थी। एक क्वेश्चन यहाँ से और बन सकता है कि अब्दुल समद जो थे इनको एक उपाधि मिली थी सिरी कलम की, ठीक है, जरी कलम की उपाधि मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को, लेकिन सिरी कलम की उपाधि जो दी गई थी अब्दुल समद को दी गई थी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे तानसेन से रिलेटेड पॉइंट्स बन सकता है। तानसेन को भी एक उपाधि दी गई थी और उपाधि का नाम क्या था? कंठाभरण वाणी विलास, ठीक है फ्रेंड्स, कंठाभरण वाणी विलास की उनको उपाधि मिली थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं और अगला प्रश्न बनता है कि नागपुर की संधि कब हुई थी? बताइए फ्रेंड्स, नागपुर की संधि कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1816 में, ठीक है फ्रेंड्स, नागपुर की संधि 1816 में हुई थी। बाकी ऑप्शन भी देखिए, 1802 कौन था? 1802 में बसीन की संधि, 1817 में ग्वालियर या फिर पूना की संधि कह सकते हैं, और 1803 बहुत इंपॉर्टेंट है देवगांव की संधि। ये चीज़ सभी सभी को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन क्या बनता है कि दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने इंसा ए महरू नामक पुस्तक की रचना की थी?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक। ठीक है फ्रेंड्स, मोहम्मद बिन तुगलक बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। मोहम्मद बिन तुगलक से दो क्वेश्चन और बन सकते हैं कि इनको पागल बादशाह के नाम से जाना जाता था और इन्होंने कृषि विभाग के लिए एक आ, क्या बनाया था, जो कि दीवाने दीवाने कोई। ठीक है फ्रेंड्स, दीवाने कोई, क्योंकि मैंने आपको याद कराया था क्या कि मोहम्मद बिन तुगलक को ही पागल बादशाह कहा जाता था, को ही मतलब दीवाने को ही। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि विजयनगर साम्राज्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, असत्य के बारे में आपको बताना है कि कौन सा कथन गलत है। तो एक एक करके पढ़ लीजिए और उसके बाद अपना राइट आंसर चूज कीजिए। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट कह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य में जो सैन्य विभाग था उसको कदाचार के नाम से जाना जाता था और इस विभाग के अधिकारी को डंडा नायक या फिर फ्रेंड्स सेनापति कहा जाता था। बिल्कुल करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं। सेकंड क्या कह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य की आय का सबसे बड़ा स्रोत लगान था। ये पॉइंट भी आपको याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। थर्ड पॉइंट में क्या कह रहा है कि भू राजस्व की जो उप दर था उपज का एक बटा दस था। ये पॉइंट गलत है और यही हमारा राइट आंसर होगा, एक बटा छः हुआ करता था। ठीक है, और फोर्थ पॉइंट में देख लीजिए कि इस साम्राज्य का मुद्रा जो था वो पैगोड़ा के नाम से प्रचलित थी। बिल्कुल करेक्ट है, मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स कि पैगोड़ा जो था इसका था और पड़ जो था वो मौर्य साम्राज्य का था। तो ये सारे पॉइंट्स बिल्कुल करेक्ट था, लेकिन सी ऑप्शन गलत था, इसलिए ऑप्शन सी को आप सुधार करके ऑप्शन टिक कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री पुस्तक को किसने लिखा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम्स में कई बार रिपीट हुआ है। तो ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री के लेखक कौन है, तो इसका राइट आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू। ठीक है friends, option C correct answer हो जाता है। और ये बुक पब्लिश सबसे पहले कब हुई थी, 1934 में ये रिलीज हुई थी सबसे पहली बार। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया गया, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में कौन सा शब्द नहीं जोड़ा गया था। ध्यान से पढ़िएगा, नहीं जोड़ा गया था, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसमें बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा तीन शब्द जोड़े गए थे और वो शब्द कौन कौन से थे, तो समाजवादी, पंथ निरपेक्ष या फिर इसको धर्मनिरपेक्ष कह सकते हैं, और एकता और अखंडता, यानी कि स्वतंत्रता इसमें नहीं जोड़ा गया था, इसलिए ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ये नहीं जोड़ा गया था। अगला पॉइंट देखिए क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है फ्रेंड्स कि लोक लेखा समिति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यानी फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और उसके बाद बताइए कि कौन सा कथन सही है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट्स क्या कह रहा है कि इस समिति को पहली बार 1921 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के परिणाम स्वरूप तैयार किया गया था। बिल्कुल करेक्ट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बन सकता है, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। ठीक है, सेकंड पॉइंट में क्या कह रहा है कि वर्तमान में इसमें कुल 30 सदस्य शामिल है। देखिए पॉइंट्स ये गलत हो जा रहा है क्योंकि 30 सदस्य नहीं, कुल 22 सदस्य होते हैं लोक लेखा समिति में। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें 22 सदस्य होते हैं तो आपको पता होगा कि जो 15 सदस्य होते हैं वो लोकसभा से और राज्यसभा से जो होते हैं वो 7 सदस्य होते हैं। ये चीज़ आप याद रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और जो आपको जानना है ये जानिए कि यह जो समिति होती है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक द्वारा दिया गया लेखा परीक्षण संबंधी प्रतिवेदनों की जाँच करती है।
ठीक है। और ये जो समिति होती है फ्रेंड्स अपना प्रतिवेदन लोकसभा को देती है। और यहाँ से एक क्वेश्चन और बन सकता है जो कि हाल ही में करंट की क्वेश्चंस भी बना है कि वर्तमान अध्यक्ष इसके कौन है। इसके वर्तमान अध्यक्ष जो है वो अधीर रंजन चौधरी है, जिनका कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया, ठीक है। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। तो फिलहाल हम लोगों ने देखा फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर हमारा क्या होना चाहिए था, केवल एक सही है, तो इसलिए आप ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बनता है कि 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नागरिकों के लिए कितने मौलिक कर्तव्य निश्चित किए गए थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी लोग इस क्वेश्चन को गलत करेंगे तो ध्यान से देखिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पूछा जा रहा है कि 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नागरिकों के लिए कितने मौलिक कर्तव्य निश्चित किए गए थे। तो वर्तमान में मौलिक कर्तव्य की जो संख्या वो ग्यारह है, लेकिन फ्रेंड्स इसमें से जो 10 था वो छियालीसवें सॉरी बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इंक्लूड किया गया था, और जो ग्यारहवां था यानी कि जो लास्ट में एक बचा वो छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था। तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि मूल अधिकारों से संबंधित विवाद निम्नलिखित में से कौन सा है, बताइए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य उन्नीस सौ सड़सठ। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें फ्रेंड्स सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय में ये दिया था कि संसद मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं कर सकती है, उन्नीस सौ सड़सठ में ये बात कही गई थी। लेकिन फ्रेंड्स इस चीज़ को भी आप याद रखेंगे कि जो केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य विवाद था 1973, ये पॉइंट भी आप याद रखेंगे, 1973 में ये बात फिर से कहा गया सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा कि संसद मूल ढांचे में यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर में उसका बिना उल्लंघन किए बिना उल्लंघन किए मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है। तो ये दोनों पॉइंट्स आपको याद रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर था ऑप्शन ए, आपने नोट कर लिया होगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, तो बताइए इसमें से कौन सा युग्म जो सुमेलित नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे अगर ऑप्शन सी को देखें तो वो गलत किया गया क्योंकि उन्नीस सौ अनुच्छेद जो सत्रह होता है वो अनटचेबिलिटी यानी कि अछुआछूत से संबंधित है और उपाधियों का अंत जो होता है वो अट्ठारह में दिया गया। तो कह सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन सी को गलत तरीके से मैच कराया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने किस वर्ष पारित किया था? हो सकता है फ्रेंड्स थोड़ा सा साउंड का प्रॉब्लम हो क्योंकि मैंने फ़ैन ऑन कर के रखा है और ये जो टाइम की वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो थोड़ा सा गर्मी का, बहुत ही ज़्यादा गर्मी का थोड़ा नहीं कह सकता हूँ, इसलिए मैंने फ़ैन ऑन रखा है। तो आपसे माफ़ी चाहूँगा अगर साउंड की थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही हो तो। देखिए फिलहाल बात करते हैं फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है कि बंधुआ मजदूर अनुमूलन जो अधिनियम है वो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, इस चीज़ को आप याद रखेंगे।
क्लियर फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि मंडल आयोग द्वारा अपनी रिपोर्ट किस वर्ष प्रस्तुत की गई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ पे कुछ लोग गलत कर देते हैं, तो इस चीज़ को आप अच्छे से समझ लीजिएगा। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि मंडल आयोग ने अपनी रिपोर्ट किस वर्ष प्रस्तुत की थी, तो इसका राइट आंसर होगा 1980 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। ये नहीं पूछा जा रहा है कि मंडल आयोग का गठन कब हुआ था। मंडल आयोग का गठन जनरली ये माना जाता है कि 1979, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। मोरारजी देसाई की सरकार में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जो थे बीपी मंडल यानी कि बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल, उनकी अध्यक्षता में पिछड़े वर्ग आयोग के गठन किया गया था, मंडल आयोग। ठीक है फ्रेंड्स, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों के संरक्षण की शक्ति दी गई है? बताइए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों के संरक्षण की शक्ति दी गई है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी फ्रेंड्स, यहाँ पे जो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों को मौलिक अधिकारों के संरक्षण की शक्ति दी गई है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़िए और उसके बाद बताइए कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर मैं बात करना चाहूँ तो पहला पॉइंट्स में क्या कह रहा है कि भारत में बॉक्साइट का उत्पादन सबसे अधिक उड़ीसा राज्य में होता है, जो कि कुल उत्पादन का करीब बयालीस प्रतिशत होता है। ये चीज़ आप याद रखेंगे, लगभग में 42 परसेंट, जो कि सबसे अधिक उड़ीसा राज्य के द्वारा होता है। सेकेंड पॉइंट में क्या कह रहा है कि बॉक्साइट के उत्पादन में दूसरा और तीसरा राज्य जो क्रमशः झारखंड और जो कि गुजरात है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपसे एक रिकमेंड करना चाहूँगा कि इस क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा आप इसको रिव्यू कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने दो तीन बुक में देखा और गूगल पे सर्च किया तो दोनों में थोड़ा सा क्वेश्चंस में दोनों का अंतर अलग अलग मिल रहा था, जो कि मैंने 2020 के अपडेट के अनुसार में सर्च करके देखा तो ये मुझे नहीं मिल पाया। आप एक बार इसको सर्च कर लेंगे। लूसेंट बुक में आपको दो, दूसरा और तीसरा थोड़ा सा उल्टा करके दिखा, यानी कि दूसरा उसमें गुजरात बताया, झारखंड को तीसरा बताया, लेकिन मैंने गूगल पे देखा तो झारखंड दूसरा था और गुजरात तीसरा था। और बाकी मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, आप इसको एक बार सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। तो फिलहाल मैं अगर एक इस मेरे अकॉर्डिंग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए को मैं टिक करूँगा, केवल एक सही है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप बाकी इसको थोड़ा सा रिव्यू कर लीजिएगा। तो फिलहाल देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि पंडोह बांध जो है वो किस राज्य में स्थित है? पंडोह बांध किस राज्य में स्थित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में ब्यास नदी पर बनाया गया, तो ये पॉइंट्स आप याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि दामोदर नदी के संबंध में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए, यानी फर्स्ट और सेकंड पॉइंट्स को पढ़कर उसके बाद अपना राइट आंसर बताइए कि इस, कौन सा इसमें सही है। तो चलिए एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहला पॉइंट्स क्या कह रहे हैं कि झारखंड में इसे देवनद के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल करेक्ट है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, शायद आप पहली बार इसको सुन रहे हैं कि देव दामोदर नदी को झारखंड में से देवनद के नाम से जाना जाता है। क्लियर। और इसकी जो सहायक नदी होती है कुन्नूर और बराकर, इसकी सहायक नदियाँ, ये पॉइंट्स भी बिल्कुल करेक्ट है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। साथ साथ एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि दामोदर नदी जो है इसकी उद्गम कहाँ से होता है, तो छोटा नागपुर पठार से होता है, ये चीज़ आप याद रखेंगे।
क्लियर, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि झारखंड के साथ छोटा नागपुर पठार किन किन राज्यों के द्वारा राज्यों में फैला हुआ है। यानी फ्रेंड्स पहला तो दे दिया गया झारखंड, उसके साथ बताना है कि झारखंड के अलावा और किन किन राज्यों में छोटा नागपुर का पठार फैला हुआ है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा सिवाय, और यहाँ पे आप छोड़ दोगे इसको मध्य प्रदेश को और बाकी राइट आंसर हो जाता है उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़। ये बिल्कुल करेक्ट होगा 1 2 3, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। मध्य प्रदेश में इसकी कोई भी सीमा नहीं पहुंचती है, तो इस चीज़ को आप याद रखेंगे। फिलहाल बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि आदिवासी समूह सहरिया जो है वो इसका संबंध किस राज्य से है। आदिवासी समूह सहरिया का संबंध किस राज्य से है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो कि सी करेक्ट है, राजस्थान। ठीक है friends, option C correct answer हो जाता है। अगर मैं बात बताना चाहूँ फ्रेंड्स कि राजस्थान से और, और अन्य जनजाति कौन कौन सी है, तो आपको एक याद रखना है जो कि गरासिया, मीणा, एक और आता है फ्रेंड्स कि सांसी, ये सभी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड पॉइंट आपको दिए गए नदी है, सतलज नदी, सिंधु नदी और घग्गरा नदी, और बताना है कि उपरोक्त में से कौन सी नदी जो है वो तिब्बत से निकलती है। तो देखिए फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो सतलज नदी जो है वो कहाँ से निकलती है, सबसे पहले ये हमें समझना होगा। तो सतलज नदी का उद्गम स्थान होता है मानसरोवर के पास राकसताल से। तो ये करेक्ट है कि तिब्बत में स्थित मानसरोवर स्थित है और वहीं से आपका राकसताल से निकलता है, तो पहला करेक्ट होता है। सिंधु नदी कहाँ से निकलता है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे फ्रेंड्स कि तिब्बत में मानसरोवर के पास सानोखयाब हिमनद है, वहाँ से निकलता है, ये पॉइंट भी करेक्ट है। और घाघरा नदी के बारे में बात करें तो ये दक्षिणी तिब्बत में ऊंचे पर्वत शिखर करीब कह सकते हैं कि हिमालयों से निकलती है, जहाँ पर इसे फ्रेंड्स किस नाम से जाना जाता है, करनाली के नाम से जाना जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, कहीं कहीं करनाली देता है और कहीं कहीं करनाली देता है, तो आप इसको याद रखेंगे। तो आपने देखा कि यहाँ पे तीनों बिल्कुल करेक्ट है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी को आप टिक करके निकलेंगे। तिब्बत से ही तीनों नदियाँ निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि सबसे गर्म ग्रह के रूप में किसे जाना जाता है, और बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन, बहुत प्यारा सा और लोगों को बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज करने वाला भी। देखिए फ्रेंड्स, कुछ लोग ये समझते हैं कि सबसे नज़दीक जो प्लैनेट है वो सन के नज़दीक सबसे कौन सा नज़दीक है, तो बुध है। तो इसके अकॉर्डिंग ये समझते हैं कि सबसे नज़दीक ये हुआ तो गर्म तो सबसे नज़दीक बुध वाला है तो बुध होगा। और बहुत लोग खुशी खुशी बुध को मार करके आ जाते हैं पेपर, और जब आंसर आता है तो गलत है। क्यों ये गलत होता है? क्योंकि फ्रेंड्स इससे भी ज़्यादा हॉट होता है आपका ये शुक्र, क्योंकि इसके वायुमंडल में जो कि कार्बन डाइऑक्साइड CO2 की जो मात्रा है वो बहुत ही ज़्यादा, इस वजह से ये काफ़ी हॉट होता है, इसलिए इसको गर्म ग्रह के रूप में जाना था, सबसे गर्म ग्रह। तो ये पॉइंट आप याद रखेंगे, आइंदा आप इसको गलत नहीं करेंगे, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बनता है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित कथनों पर ध्यान दीजिए और बताइए फ्रेंड्स फर्स्ट और सेकंड पढ़ने के बाद कौन सा कथन सही होगा।
तो इस क्वेश्चन में देखिए क्या राइट आंसर है। यहाँ पे अगर ऑप्शन ए को पढ़े तो विनिवेश अनिवार्य रूप से निजीकरण के परिणाम देता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पहला पॉइंट्स होता है वो गलत है। क्लियर। सेकंड पॉइंट में अगर बात करें तो निजीकरण अनिवार्य रूप से संपत्तियों के हस्तांतरण में परिणाम देता है, ये पॉइंट करेक्ट होता है। तो कह सकते हैं कि केवल दो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को ज़रूर लाइक किया करें। फ्रेंड्स, आप लोग एक एक हज़ार दो दो हज़ार व्यू देख रहे हो बट वीडियो को तीन सौ लाइक भी आप नहीं कर पा रहे हो, ऐसे बिल्कुल भी काम नहीं चलता यार। आप लोग सपोर्ट किया करो, काफ़ी मेहनत लगती है इस वीडियो को इस टाइप के वीडियो क्वेश्चंस लाने में। अगर सिर्फ और सिर्फ व्यू के लिए काम करना होता तो बाकी चैनल्स की तरह भी हम लोग भी कर सकते थे, लेकिन मुझे वो नहीं करना। आप लोग के साथ मेरा इस तरह से क्वेश्चंस क्वेश्चंस में लाता हूँ ताकि आप लोग को जो एग्जाम्स वाली फीलिंग दे सकूँ। ये नहीं कि बस आप लोग बाकी क्वेश्चंस की तरह भी क्या पढ़ो, वो ऐसा यहाँ पे नहीं होता। तो आप लोग बात को समझिए और वीडियो को लाइक किया कीजिए, सपोर्ट किया कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, जिसको नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम कह सकते हैं, प्रारंभ किस पंचवर्षीय योजना के में शुरू किया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा, यहाँ से कुछ क्वेश्चन आपको और भी देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल बात करते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर। देखिए राष्ट्रीय सामाजिक सहायता जो कार्यक्रम था इसकी स्टार्टिंग की गई थी आठवीं पंचवर्षीय योजना में। आठवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। तो 1992 से लेकर 97 तक, ठीक है फ्रेंड्स, ये था आठवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल। और इसकी स्टार्टिंग कब से की गई थी, तो इसकी स्टार्टिंग की गई थी पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त 1995 में। तो ध्यान रखिएगा आठवीं पंचवर्षीय योजना में अंतर्गत आ गया कि नहीं, ठीक है फ्रेंड्स। और मैं आपको बता दूं कि आठवीं पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड कुछ दो क्वेश्चन आपको और याद रखने, जैसे कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना 1993 में स्टार्ट किया गया था और साथ ही साथ राष्ट्रीय महिला जो कोष स्टार्ट किया था वो भी 1993 में स्टार्ट किया गया था। तो ये दोनों पॉइंट्स भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि बीके चतुर्वेदी कमेटी ने निम्नलिखित में से किससे संबंधित कार्य किया है। बीके चतुर्वेदी कमेटी जो है वो किससे संबंधित है ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number D, यानी कि तेल क्षेत्र में कीमत सुधार हेतु। ठीक है फ्रेंड्स, तेल क्षेत्र में कीमत सुधार हेतु काम करने के लिए कमेटी का गठन किया गया था, BK Chaturvedi committee. Option number D correct answer हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि व्यापार संतुलन यानी कि बैलेंस ऑफ ट्रेड किन दोनों के बीच का अंतर है। व्यापार का संतुलन तो सिंपल सा क्वेश्चन है, आप इसी से भी इस तरह से भी समझ सकते हैं कि आयात निर्यात होता है तो ही तो बैलेंस होगा, तो देश का निर्यात और आयात। ठीक है फ्रेंड्स, आपके लिए एक छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूँ, आपको नीचे कमेंट्स करके बताना है फ्रेंड्स कि जो एग्जिम बैंक है, आयात निर्यात बैंक है, उसकी स्थापना कब की गई थी। आप नीचे मुझे कमेंट्स करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि वर्तमान में भारत का एकमात्र टंगस्टन उत्खनन केंद्र कौन सा है, यानी कि टंगस्टन उत्खनन केंद्र कौन सा, ये आपको बताना है।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो कि सी बिल्कुल करेक्ट है, यानी कि डेगाना खान। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये डेगाना खान कहाँ पे पड़ता है? तो राजस्थान के नागौर जिले में स्थित है डेगाना खान, जहाँ की जहाँ पर एकमात्र टंगस्टन का उत्खनन होता है। तो ये पॉइंट्स याद रखेंगे। हट्टी और कोलेर के बारे में बात करें तो हट्टी और कोलार जो है फ्रेंड्स ये सोना के लिए कर्नाटक में स्थित है, सोने की खान है जो कि कर्नाटक में। और खेतड़ी आपको पता होगा, कई बार पेपर में आपको देखने को मिला भी होगा, खेतड़ी तांबे के खान है जो कि ये भी राजस्थान में पड़ता है। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। पर्यावरण के सुधार के द्वारा मानव जाति में सुधार के अध्ययन के रूप में जाना जाता है। बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? पर्यावरण में सुधार के द्वारा मानव जाति के सुधार के अध्ययन को किस रूप में जानते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि यूथेनिक्स। ठीक है फ्रेंड्स, यूथेनिक्स कभी कभी हिंदी में लिखा हिंदी में भी लिखा जा सकता है, तो हिंदी में इसको क्या कहते हैं? सुजीवनी विज्ञान। ठीक है फ्रेंड्स, या फिर इसको सुजीवन विज्ञान भी कह सकते हैं। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। इसमें क्या होता है कि इसमें फ्रेंड्स एक्चुअली होता क्या है कि अपने वातावरण में मनुष्यों पर पड़ने वाले जो असर होता है उसके बारे में विश्लेषण किया जाता है। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या होता है कि पर्यावरण प्रदूषण को निम्नलिखित द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है। पर्यावरण प्रदूषण को किसके द्वारा नियंत्रित किया जा सकता है? तो तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? देखिए फ्रेंड्स, मल जल का संशोधन करके बिल्कुल करेक्ट है। परमाणु विस्फोटकों को नियंत्रित करके ये भी करेक्ट है। वायु वाहन का विनिर्माण करके यानी कि कम उनका निर्माण करके, निर्माण नहीं कर करके ये भी किया जा सकता है। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे टिक करेंगे, option number D correct answer हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बताइए। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी फ्रेंड्स यूएनईपी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो एक एक करके देख लेते हैं। पहला पॉइंट्स में क्या है कि यूएनईपी का जो मुख्यालय है वो केन्या में स्थित है। तो केन्या में यानी कि केन्या के नैरोबी जो राजधानी है वहीं पे स्थित है। तो ये पॉइंट बिल्कुल करेक्ट होता है। सेकंड पॉइंट में क्या कह रहा है फ्रेंड्स कि यूएनईपी की जो स्थापना हुई थी यानी कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण जो कार्यक्रम इसकी जो स्थापना हुई थी वो 5 जून 1975 को की गई थी। ये पॉइंट गलत होता है, 5 जून तो करेक्ट है लेकिन 1972 में हुआ था, न कि 1975 में। तो ये आप सुधार कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अगर एक क्वेश्चन आपको और यहाँ पे जानने को मिल सकता है ये चीज़ कि इसके वर्तमान में निर्देशक कौन है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे इंगर एडरसन। ठीक है फ्रेंड्स, इंगर एडरसन इसके वर्तमान में निर्देशक है। तो कह सकते हैं कि यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है फ्रेंड्स, केवल एक ही सही है। सेकंड क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन बिहार से फ्रेंड्स की स्वराज्य कथा पत्रिका का संपादन किसने किया था? स्वराज्य कथा जो है इसका पत्रिका था, इसकी जो संपादन किसके द्वारा किया गया था? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए यानी कि बाल मुकुंद वाजपेयी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन ए को आप टिक करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि बिहार में दलदली मिट्टी का विस्तार कहाँ तक है? बताइए, दलदली मिट्टी का विस्तार जो है वो कहाँ तक है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है पश्चिमी चंपारण से किशनगंज तक। ऑप्शन डी को आप टिक करके आगे बढ़ सकते हैं, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया। अब साइंस से क्वेश्चन हम देखेंगे। बैक्टीरिया को नष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? बताइए फ्रेंड्स, बैक्टीरिया को नष्ट करने के लिए, यानी कि हिंदी में इसको कह सकते हैं जीवाणु को नष्ट करने के लिए किस गैस का प्रयोग करते हैं? तो बिल्कुल करेक्ट है क्लोरीन। ठीक है फ्रेंड्स, क्लोरीन जो होता है वो जीवाणुनाशक के रूप में यूज किया जाता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। क्वेश्चन कभी कभी पूछा जाता है कि क्लोरीन गैस के जो खोजकर्ता थे वो कौन थे? तो आप याद रखेंगे कार्ल विल्हेम सीले। ठीक है friends, Carl Wilhelm Scheele, Scheele normally Scheele ही देता है, तो आप सीले बस याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या बनता है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, यानी कि ध्वनि का जो वेग है वो आप बताइए, ध्वनि का वेग क्या होता है, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स डी, यानी कि ठोसों में सबसे अधिकतम होता है, गैसों में सबसे न्यूनतम होता है। बिल्कुल करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर डी। ध्यान रखिएगा ध्वनि जो है वो ध्वनि को चलने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, ये निर्वात में गमन नहीं करता है। तो ये आप पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि हमारे शरीर में अम्लीयता तथा क्षारकता के बीच जो तत्व संतुलन बनाए रखता है वह कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर जो कि एक करेक्ट होगा, फास्फोरस। ठीक है फ्रेंड्स, फास्फोरस जो होता है वो हमारे शरीर में अम्लीयता और क्षारकता के बीच संतुलन बनाए रखता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि कैल्शियम के स्तर को नियंत्रित करती है? देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का right answer option number A, यानी कि पैराथायराइड ग्रंथि। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको ये ध्यान रखना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो होता है इसका जो वजन होता है हमारे मानव शरीर में इसका जो वजन होता है 0.01, ध्यान रखिएगा 0.01 से लेकर के 0.03 ग्राम होता है। आप सोच सकते हो कितना कम होता है इस ग्रंथि का ये वजन होता है। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो ग्रंथि होती है पैराथॉक्सिन नामक हार्मोन का स्रावण करती है, पैराथॉर्मोन, ठीक है, पैराथॉर्मोन नामक हार्मोन का स्राव करता है। विटामिन डी के साथ मिलकर के रक्त में कैल्शियम की मात्रा को बनाने में कार्य करती है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि जो विटामिन डी का निर्माण होता है किस हार्मोन के साथ मिलकर के होता है, तो ये आप याद रखेंगे पैराथॉर्मोन हार्मोन के कारण। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि इन ग्रंथियों में से किसे मानव शरीर में तीसरी आंख के रूप में जाना जाता है? बताइए फ्रेंड्स, तीसरी आंख के रूप में किसे जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पीनियल ग्रंथि। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले तो आप स्क्रीन पे पिक्चर देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि एग्जैक्ट जो पीनियल ग्रंथि होती है वो कहाँ पे होती है। ठीक है फ्रेंड्स, इसको थर्ड आई के रूप में यानी कि तीसरी आंख के रूप में जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन ये कि कीट संवर्धन क्या है? जो कीट संवर्धन है ये क्या है?
तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, यानी कि कीटों की वृद्धि को वृद्धि करने की विज्ञान को कहते हैं फ्रेंड्स कीट संवर्धन। सबसे आप अच्छा एग्जाम्पल ये समझ सकते हैं फ्रेंड्स कि जैसे केचुआ जो है इसको वृद्धि करने का कीट संवर्धन के अंतर्गत कह सकते हैं। केचुआ जो होता है वो किसानों का मित्र, आपको पता होगा, किसानों के मित्र के नाम से जाना जाता है और साथ ही साथ फ्रेंड्स भूमि की आंत के रूप में भी इसको जाना जाता है। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। क्या होता है फ्रेंड्स कि जो वर्मी कंपोस्ट होता है, वर्मी कंपोस्ट जो होते हैं वो पोषक पदार्थों से भरपूर होते हैं और एक प्रकार के उत्तम जैव उर्वरक के रूप में कार्य किया जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? जेरेंटोलॉजी में किसके अध्ययन से संबंधित है ये आपको बताना है। तो बात करते हैं सही उत्तर का। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी फ्रेंड्स वृद्ध लोगों के व्यक्ति जो होते हैं, वृद्ध व्यक्ति, उनके अध्ययन जो होते हैं जेरेंटोलॉजी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है, यहाँ पे अगला क्वेश्चन ये दिया गया फ्रेंड्स कि महाधान यानी कि सुपर राइस विकसित किया गया था किसके द्वारा? महाधान कह सकते हैं या फिर सुपर राइस कह सकते हैं, किसके द्वारा विकसित किया गया था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जीएस खुश। अब मैं आपको बता दूं कि सुपर राइस किसके द्वारा विकसित किया था, तो आपको पता है फ्रेंड्स कि अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्था का जो मुख्यालय है वो फिलीपींस मनीला में स्थित है। तो वहाँ के जो प्रजनक थे, मुख्य प्रजनक थे, उनका नाम क्या था? तो गुरुदेव सिंह खुश, गुरुदेव सिंह खुश, और उन्हीं ने ही इसको विकसित किया था। तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन क्या बनता है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो बताइए फ्रेंड्स, दो क्वेश्चन करंट से है, तो पहला और सेकंड पढ़िए और उसके बाद बताइए कि कौन सा कथन सही है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि 2019 में नाटो शिखर सम्मेलन का आयोजन यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन में संपन्न हुआ था। पहला पॉइंट बिल्कुल करेक्ट है। सेकंड क्या कह रहा है कि यह नाटो का इकहत्तरवां शिखर सम्मेलन था। ये पॉइंट्स गलत होता है क्योंकि फ्रेंड्स सत्तरवां शिखर सम्मेलन था, ये मैंने आपको ऑलरेडी करंट अफेयर्स में करा रखा है। तो फिलहाल कह सकते हैं कि केवल एक सही है, ऑप्शन ए को आप टिक करके आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा हुआ जी ट्वेंटी सम्मेलन कौन से देश ने कराया है? हाल ही में ये हुआ है फ्रेंड्स, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कराया क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से ऐसा किया गया। तो फिलहाल बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आई होप कि आपने राइट आंसर गेस कर लिया होगा। अंत भला तो सब भला, सऊदी अरब बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नीचे कमेंट्स करके तो एक क्वेश्चन आप ये बताइएगा कि जी ट्वेंटी का जो शिखर सम्मेलन होगा वो भारत में कब होगा? ये तो 2000 जो कि 20 का संपन्न हुआ, ठीक है, 2020 का हुआ, तो आपको बताना है कि भारत में कब होगा। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोगों ने फिलहाल 50 क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे से डिस्कस कर लिया। नीचे कमेंट्स करके बताइए कि आपकी स्कोरिंग क्या रही और आपको आज की वीडियो कैसी लगी है। आपके लिए क्यूज क्वेश्चंस ये रहा फ्रेंड्स कि क्यूज क्वेश्चंस का राइट आंसर आप नीचे कमेंट्स करके बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसी तरह के और वीडियो को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर सकते हैं। हम आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.